नमस्कार, मैं शबीना शेख सिद्दीकी और हमारे कार्यक्रम धर्म में आपका स्वागत है। आज हम उपस्थित हुए हैं अपने त्यौहार मकरसंक्रांति के उपलक्ष्य में। मकरसंक्रांति जिसे तिल संक्रांति भी कहा जाता है। तिल संक्रांति बड़े बुजुर्ग बच्चों को इस तरह समझाते हैं कि आज से दिन तिल बराबर बड़ा हो जाता है, यानी इस त्यौहार का धर्म के साथ साथ वैज्ञानिक महत्व भी है। यानी सूर्य उत्तरायण हो जाता है, एक राशि से दूसरी राशि में प्रवेश करना संक्रांति कहलाता है और इस दिन सूर्य मकर राशि में प्रवेश करता है, इसलिए इसे मकरसंक्रांति कहा जाता है। यह त्यौहार अलग-अलग प्रांत में अलग-अलग नामों से जाना जाता है। इस त्यौहार का हर जगह अपना-अपना महत्व है। हमारा देश कृषि प्रधान देश है, इसलिए किसानों के लिए भी यह त्यौहार फसलों के रूप में पर्व का त्यौहार होता है। इस दिन और इस समय खरीफ की फसलें किसान अपने घर लेकर आते हैं। इस अवसर पर सूर्य का मकर राशि में प्रवेश होता है। पौष मास में सूर्य उत्तरायण होकर मकर राशि में प्रवेश करता है। यह अलग-अलग प्रांतों में अलग-अलग त्यौहार के रूप में मनाया जाता है। तमिलनाडु में पोंगल के रूप में चार दिन तक मनाया जाता है। हरियाणा और पंजाब में इसे एक दिन पूर्व लोहड़ी के रूप में मनाते हैं। अग्निदेव की पूजा कर तिल, गुड़, चावल, भुने हुए मक्के की आहुति दी जाती है। लोग गजक और रेवड़ियाँ बांटकर खुशियाँ मनाते हैं। उत्तर प्रदेश में यह दान का पर्व माना जाता है। बिहार में इसे खिचड़ी के नाम से जाना जाता है। इस दिन यहाँ उड़द, चावल, तिल, चिवड़ा, गो, स्वर्ण और ऊनी वस्त्र दान करने की परंपरा है। महाराष्ट्र में लोग तिल गुड़ देते हैं। बंगाल में स्नान के पश्चात तिल दान करने की परंपरा है। असम में इसे बिहू के नाम से जाना जाता है। राजस्थान में इस त्यौहार के अवसर पर सुहागिन महिलाएं अपने बुजुर्गों का आशीर्वाद लेती है और चौदह ब्राह्मणों को दान देती है। हमारा देश कृषि प्रधान देश है। इस पर्व का संबंध कृषि पर भी निर्भर करता है। किसान खरीफ की फसल धान, मक्का, गन्ना, मूंगफली, उड़द अपने घर लाता है, जिससे उसका घर अन्न से भर जाता है। इसलिए खरीफ की फसलों से पर्व का ये आनंद मनाया जाता है। तो आज हमने बात की मकरसंक्रांति के बारे में। मुझे उम्मीद है आपको हमारी जानकारी ज़रूर पसंद आई होगी। हम अगली बार फिर मिलते हैं अपने कार्यक्रम धर्म में अपने एक नए पर्व के साथ। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। नमस्कार।